मेरे पहरे देश्वासियों, पुरा विश्व इस समय संकट के बहुत बड़े गंभीर दौर से गुजर रहा है। लेकिन इस बार ये संकट ऐसा है, जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाती को संकट में डाल दिया है। जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, जब वितिय विश्व युद्ध हुआ था, तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे, जितने आज कोरोना की इस बिमारी से हैं। पिछले दो महने से हम दिरंतर दुनिया भर से आ रहे, कोरोना वाइरस से जुड़ी चिंताजनक खबरें देख रहे हैं, सुन रहे हैं। इन दो महनों में भारत के 130 करोड नागरीकों ने कोरोना जैसी वैश्विक महामरी का डटकर मुकाबला किया है। सभी देश्वासियों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भरत्सक प्रयास भी किया है। लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है, ऐसा लग रहा है, जैसे हम संकर से बचे हुए है। ऐसा लगता है, सब ठीक है। वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिन्त हो जाने की ये सोच सही नहीं है। इसलिए प्रतेग भरत्सका सजग रहना, सतक रहना बहुत आवश्यक है। साथियों, आपसे मैंने जब भी, जो भी मांगा है, मुझे कभी भी देश वाश्यों ने निराश नहीं किया है। ये आपके आशिरवात की ताकत है, कि हम सम मिल करके, अपने नरधारित लक्षों की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, प्रयास सफल भी होते हैं। आज मैं आप सभी देश वाश्यों से, एक सो तीस करोड देश वाश्यों से, आप सब से कुछ मांगने आया हूं। मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ताह चाहिए। आपका आने वाला कुछ समय चाहिए। मेरे पैरे देश वाश्यों, अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाई नहीं सुझा सका है। और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है। ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़ने बहुत स्वाभाविक है। दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाईरस और उसका प्रभाव ज्यादा देखा जा रहा है। वहाँ अध्यान में एक और बात सामने आई है। इन देशों में सुरुआती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है। इन देशों में कोरोना से संकरमित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है। भारत सरकार इस्थीती पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए है। हाला कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनोंने आवशक निर्णे भी किये और अपने यहां के लोगों को जादा से जादा आइसोलेट करके स्थीती को संभाला है। और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है। भारत जैसे 130 करोड की आबादी वाले देश के सामने और हम वो देश हैं जो विकास के लिए प्रैतनेशिल देश हैं। और हम जैसे देश पर करोणा का ये संकट सामाने बात नहीं है। आज जब बड़े बड़े और विक्षित देशों में हम इस वैश्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं। तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा ये मानना गलत है। और इसलिए इस वैश्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुग बातों की आवशक्ता है। पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज एक सो तीस करोर देशवासियों को अपना संकल्प और द्रट करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने करतव्यका पालन करेंगे। केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के दिशान, निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे। आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संक्रमित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संक्रमित होने से बचाएंगे। साथियों, इस तरह की वैश्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है। हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ एशी स्थिति में जब इस बिमारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना ये सबसे पहली आवश्च्छता है। इस बिमारी से बचने और खुद के स्वस्त बने रहने के लिए दूसरी अनिवारियता है वो है सईयम और सईयम का तरीका क्या है बीड से बचना घर से बाहर निकलने से बचना आजकल जिसे सोशियल डिस्टंसिंग कहा जा रहा है कोरोना वैश्विक महामारी के इस दौर में ये सोशियल डिस्टंसिंग ये बहुती ज़्यादा आवशक है और कारगर भी है हमारा संकल्प और सईयम इस वैश्विक महामारी के प्रभाव को कम करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है और इसलिए अगर आपको लगता है कि आप ठीक हैं आपको कुछ नहीं होगा आप ऐसे ही मार्केट में घुनते रहेंगे शरकोपर जाते रहेंगे और कॉरोना से बचे रहेंगे मैं समझता हूँ यह सोच सही नहीं है ऐसा करके आप अपने साथ और अपने प्रिये जनों को अपने परिवार के साथ अन्याय करेंगे इसलिए मेरा सभी देशवासियों से यह आगरह है कि आने वाले कुछ सब्ताह तक जब बहुत जरूरी हो तभी अपने घर से बाहर निकलें जितना संभव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करें जो सरकारी सेवंगों में हैं अस्पताल से जुड़े हैं जनप्रतिनी दी हैं जो मिडिया कर्मी हैं इनकी सक्रियता तो आवशक है लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को खुद को बाकी भीड़वार से बाकी समारों से आईसोलेट कर लेना चाहिए मेरा एक और आग्रह है कि हमारे परिवार में जो भी सीनियर सिटिजन्स हो साट पैंसट वर्स की आईउ के उपर के व्यक्ति हो वो आने वाले कुछ सब्ता तक घर से बाहर न निकलें मैं फिर से आग्रह करता हूँ साट पैंसट से उपर की आईउवाले हमारे सभी परिवार के जन गर से बाहर न निकलें हो सकता है कि वर्तमान पीडि पुरानी कुछ बातों से परिचित नहीं होगी लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं जो जब छोटा था उस समय हम अनुभव करते थे उस समय जब युद्ध की स्थिती होती थी तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था शिशे पर भी कागज लगा दिया जाता था बंद लाइट बंद रखी जाती थी लोग रात भर चौकी करते थे और युद्ध न हो तो भी साल में एक दो भार तो भाहां के जो नगरपाली काई होती थी वो जागुरू को करके ये ब्लेक आउट काई डिल भी करवाती थी लोगों का आदत बनी रहे इसके इसके लिए प्रयास करती थी और इसलिए मैं आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन माँग रहा हूँ ये हैं जनता करफ्यू जनता करफ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया करफ्यू इस रभिवार याने दो दिन के बाद 22 मार्च को 22 मार्च रभिवार को सुबे 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देशवास्यों को जनता करफ्यू का पालन करना है इस जनता करफ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बाहर न निकले न सडक पे जाएं न महले में या सोसाइटी में इकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हाँ जो आवशक सेवाओं से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा तक उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जाए और हम देखने के लिए भी न जाएं सात्यों बाइस मार्च को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसंयम देश हित्मे करतेवे पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीख होगा 22 मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूँगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें हमारे देश में कई संगठन है NCC है NSS है कई उवा संगठन है Civil Society है खेलकुत के संगठन है कई प्रकार के संगठन है धार्मिक संगठन है सामाजिक संगठन है सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूँगा कि अभी से लेकर रविबार तक इस जमता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुंचाएं लोगों को जागरुक करें आप ये भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के समझ में नागरिक को करने वाले काम जनता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं उनको बताएं मेरे प्यारे देश स्वासियों ये जनता कर्फ्यू एक प्रकार्चे हमारे लिए भारत के लिए एक कसोटी की तरह होगा ये कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के खिराब लड़ाई के लिए भारत कितना तयार है ये देखने और परेखने का भी समय है आपके इन प्रयासों के बीच जनता कर्फ्यू के दिन 22 मार्च को रविवार को ही मैं आप से एक और सहीयोग चाहता हूँ साथियों पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में एरपोर्ट पर दप्तरों में शहर की गलियों में दिन रात काम में जुटे हुए हैं नर्सीज हो, हॉस्पिटल का स्टाफ हो, सफाई करने वाले हमारे भाई बहन हो एरलाइन्स के करमचारी हो सरकारी करमचारी हो पुलीस करमी हो मीडिया करमी हो रेलिवे, बस, अटो, रिक्षा की सुविधा से जुड़े लोग हो होम डिलिवरी करने वाले लोग हो यह लोग अपनी परवां न करते हुए दूसरों की सेवा में लगे हुए है आज की परिस्तितियां देखे तो ये सेवाएं सामान्यन नहीं कही जा सकती आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं बावजुद इसके ये अपना कर्तव्य भी निभा रहे हैं हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं ये अपने आप में राष्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ति बनकर के खड़े हैं देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का संगठनों का कृतग्या है मैं चाहता हूँ कि 22 मार्च रविवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें और धन्यवाद कर अर्पित करने का तरीका भी देश के एक एक व्यक्ति को जोड़ सकता है रविवार को यहने जनता करिफ्यू के दिन शाम को ठिक 5 बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीडकियों के सामने खड़े होकर 5 मिनिट तक रविवार को शाम को 5 बजे पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रति अपनी कृतग्यता व्यक्त करें उनका होसला बढ़ाएं उनको सल्यूट करें पूरे देश के स्थानिय प्रसाशन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को पांच बजे साहरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुँचाएं सेवा पर्मो धर्म के हमारे समस्कारों को मानने वाले ऐसे देशवास्यों के लिए हमें पूरी स्रद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए साथियों संकट के इस सबय में आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारी आवशक सेवाओं पर हमारे हॉस्पिटलों पर दबाव बढ़ना नहीं चाहिए ताकि हमारी हॉस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे परामेडिकल स्टाप को इस माहमारी के लिए प्रात्फिक्ता देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देश्वाश्यों से आगर ये भी है कि रूटिंग चैवकप के लिए अस्पताल जाने की हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए जितना बच सके बचना चाहिए आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर आपके फैमिल डॉक्टर या अपने रिस्तेदारी में जो डॉक्टर हो उनसे फोन कर फोन पर ही उनसे आवशक सला ले ले अगर आपने इलेक्टिव सर्जरी जो बहुत आवशक न हो ऐसी सर्जरी उसकी कोई डेट ले रखी है तो मेरा आगर है कि इसे भी आगे बढ़वा दें एक महिना बयात की तारीख ले दे साथियों इस वैश्वीक महमारी का अर्थ ववस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए कि शरकार ने भारत सरकार के वित्त मत्री के नेत्रूत में फाइनास मिनिस्टर के नेत्रूत में सरकार ने एक कोवीड 19 एकनामिक रिस्पोन्स टास्फ फोर्स इसके गठन का फैस्टला लिया है ये टास्पोर्स साहरे स्टेक होल्डर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्थिती का आकलन करते हुए निकड भविश में फैसले लेगी ये टास्पोर्स ये भी सुनिस्षित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाए जाएं उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर ये महामारी ने देश के मध्यमवर्क, निम्न मध्यमवर्क और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी क्षती पहुँचाए दी है संकड के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आयवर्क से भी आग्रह है कि अगर संबव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाएं लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दपतर न आप आएं आपके घर न आप आएं ऐसे में उनका वेतन न काटे पूरी मानवियता के साथ संवेदन सिलता के साथ फैसला ले हमेशा याद रखेगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वासियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूं कि देश में दूद खाने पिने का सामान दवाईयां जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्चक चीजों की कमी ना हो इसके लिए तमाम कदम उठाए जा रहे है ये सप्लाई कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश वासियों से यागर है कि जरूरी सामान संग्रह करने की होड न लगाए आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान रुपसे ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग ये कता ही ठिक नहीं है उसको न करें साथियों पिछले दो महनों में 130 करोड भारतियों ने देश के हर नागरिक ने देश के सामने ये जो संकट आया है उस संकट को देश वासियों ने अपना संकट माना है भारत के लिए समाज के लिए देश वासियों से जो बन पड़ा है हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देश वासि अपने कर्तवयों का अपने दाइत्वों का इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हाँ मैं मानता हूँ कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईयां भी आती है आशंकाओं और अप्फाओं का वातावरन भी प्यादा होता है कई बार एक नागरिक के तोर पर हमारी अपेक्षाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी ये संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी तिति में सारे देशवास्चियों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने कई भी आवशक्ता है साथियो हमें अब भी अपना सारा सामर्थ खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्राथिक्ता देनी है आज देश में केंदर सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाय हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर सिबिल सुसाइटी हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारी से बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है यह आवशक है कि वैश्विक महामारी के इस वातावर्ण में मानव जाती विजई हो भारत विजय हो मेरे प्यारे देश्वासियों कुछ दिन में नवरात्री का पर्वा आ रहा है ये शक्ति उपासना का पर्वा है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़े इस संकल्प को ले करके आवश्चक संयम का पानन करते हुए आओ हम भी बचें देश भी बचाएं जग को भी बचाएं फिर एक बार मैं आग्रह करूँगा जनता कर्व्यू के लिए मैं आग्रह करूँगा सेवा करने वालों का धन्यवाद करने के लिए आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद